साथियों कुछ दिनों पहले मेरी मुलाकात मेरे मित्र और केनिया के पूर्व प्रधान मंत्री रायरा उर्रिंगाजी से हुई थी ये मुलाकात दिल्चस्पत थी ही लेकिन बहुत भावूप थी हम बहुत अच्छे मित्र रहें तो खुल करके काफी बाते भी कर लेते हैं जब हम दोनों बाते कर रहे थे तो ओडिंगाजी ने अपनी पीटिया के बारे में बताया उनकी बेटी रोज मेरी को ब्रेन ट्यूमर हो गया था और जिवज़े से उन्हें अपनी पीटिया की सर्जरी करानी पड़ी थी लेकिन उसका एक दुश्प्रणाम यह हुआ कि रोज मेरी की आँखों की रोशनी करीब करीब चली गई दिखाई देना ही मंद हो गया अब आप कलपना कर सकते हैं उस बेटी का क्या लुआ होगा और एक पिता की स्थितिका भी हम अंदाद लगा सकते हैं उनकी भावनाओं को समझ सकते हैं उन्होंने दुनिया भर के अस्पतालों में कोई भी दुनिया का बड़ा देश ऐसा नहीं होगा कि जहां उन्होंने बेटी के इलाज के लिए भरपूर कोशिश लखी हो दुनिया के बड़े बड़े देश च्छान मारे हैं लेकिन कोई सफलता नहीं मिली और एक प्रकार से सारी आशाई छोड़ दी पूरे घर में एक नराशा का बातराण बन गया इतने में किसे ने उनको भारत में आयुर्वेट के इलाज के लिए आने के लिए सुझाव दिया अब वो बहुत कुछ कर चुके थे ठक भी चुके थे फिर भी उनको लगा कि चलो भई एक बाद ट्राय करें क्या होता है वे भारत आई के रला के एक आयुर्वेटिक अस्पताल में अपनी बेटी का इलाज करवाना शुरू किया काफी समय बेटी यहां रही आयुर्वेट के इस इलाज का असर ये हुआ कि रोज मेरी की आँखों की रोशनी काफी हद तक वापस लोट आई अब कल्पना कर सकते हैं कि जैसे एक नया जीवन मिल गया और रोशनी तो रोज मरी के जीवन में आई लेकिन पुरे परिवार में एक नई रोशनी नई जिंदगी आ गई और ओडिंगा जी इतने भावोग होकर के बात मिझे बता रहे थे कि उनकी इच्छा है कि भारत की जो आईरुवेद का विज्ञान है वो केनिया में ले जाए जिस प्रकार के प्लांट्स इसमें काम आते हैं उन प्लांट की खेती करेंगे और इसका लाब अधिक लोगों को मिले इसके लिए वो पुरा प्रयास करेंगे मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि हमारी धरती और प्रंपरा से किसी के जीवन से इतना बड़ा कश्ट दूर हुआ और यह सुन करके आपको भी खुशी होगी कौन भारत पासी होगा जिसको इसका गर्वन हो हम सभी जानते हैं कि ओडिंगाजी ही नहीं बलकि दुनिया के लाखों लोग आईवेट से ऐसे ही लाब उठा रहे हैं